एक बार में पेट साफ न होना, रोज़ाना काफ़ी पेशेंट्स को मैं देखता हूँ, दूर दूर से मेरे पास पेशेंट्स आते हैं पाइल्स के लिए, फिशर के लिए, फिस्टुला के लिए, बिना ऑपरेशन वो ठीक होते हैं। उसमें एक कॉमन समस्या देखने मिलती है और काफ़ी लोगों में मैं देखता हूँ, ऐसा अनुमान है कि लगभग 10 से 15% लोगों को IBS की समस्या हो सकती है, लेकिन उन्हें ये बात पता ही नहीं होती है। सुबह बार-बार उन्हें टॉयलेट के लिए जाना पड़ता है, लैट्रिन के लिए जाना पड़ता है, या यूँ कहें कि एक बारी में उनका पेट साफ ही नहीं होता है। कहीं आपको भी तो ऐसी समस्या नहीं है। ये IBS का महत्वपूर्ण लक्षण हो सकता है, क्योंकि IBS में काफ़ी लोगों को सुबह 2 बार, 3 बार, 4 बार जाना पड़ता है और फिर उन्हें थोड़ा अच्छा फील होने लगता है। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी में। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे बटन है, तुरंत बटन दबाइए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि नए और अच्छे वीडियोस सबसे पहले आप देख सकें। तो चलिए समझते हैं IBS के बारे में और आपकी समस्या के बारे में। अगर आपको इस तरह की तकलीफ है तो क्या होता है IBS? शुरुआत में हम इसे कब्ज समझते हैं और काफ़ी लोग इसे कब्ज समझकर ही नज़रअंदाज करना शुरू कर देते हैं। फिर उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ने लगती है, तकलीफें बढ़ने लगती है। तो IBS होता क्यों है? एग्जैक्ट कॉज हमारे पास नहीं है, लेकिन कुछ फैक्टर्स है जिनकी वजह से ये तकलीफें बढ़ सकती है, जिन्हें हम कहेंगे ये ट्रिगरिंग फैक्टर है जिसकी वजह से IBS की समस्या बड़ी हो सकती है, बढ़ सकती है। सो, पहली बात जो इसमें होती है वो होती है एबनॉर्मल मसल कॉन्ट्रैक्शंस। हमारे बड़े आंत जो होती है, देखिए आपको डायग्राम में दिखेगा, बड़ी आंतड़ियों के अंदर जो वॉल होती है, बड़ी आंतड़ियों की दीवारें, इसमें क्या होता है, इसमें चेंजेस इस तरह से होते हैं कि बोवेल मूवमेंट गड़बड़ा जाता है, एबनॉर्मल हो जाता है। नॉर्मल बोवेल मूवमेंट होना चाहिए। अगर आपका बोवेल मूवमेंट नॉर्मल है, जिसे हम पेरिस्टालसिस कहते हैं, जिस तरह से आप सांस लेते हैं, आपका दिल धड़कता है, इसका एक नॉर्मल रिदम है, उसी तरह से हमारे आंतड़ियों को भी जो मूवमेंट है उसका एक रिदम है। वो रिदम अगर डिस्टर्ब हो जाए, अब ये क्यों होगा? अगर आपके बोवेल्स में, आंतड़ियों में कुछ डिस्टर्बेंसेस आ जाए, एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन हो जाए, तो इसकी वजह से ये हो सकता है। दूसरा कारण इसमें होता है नर्वस सिस्टम एबनॉर्मलिटी। जी हाँ, अगर सेंसिटिविटी बढ़ जाए, ये जो आंतड़ियाँ है इसकी जो दीवारें है ये सेंसिटिव रहती है और इसकी सेंसिटिविटी अगर बढ़ जाए, अब क्यों बढ़ेगी? अगर आपको टेंशन है, स्ट्रेस है, इसका मतलब ये है कि आपके स्ट्रेस से, आपके विचारों से, आपके टेंशन से भी इसका डायरेक्ट संबंध है। और इसीलिए ऐसा देखा गया है कि जो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, परेशान रहते हैं, उनके बोवेल हैबिट्स डिस्टर्ब हो जाते हैं। सो ये भी एक कारण इसमें हो सकता है। कुछ फूड्स होते हैं, कुछ अनाज इस तरह के होते हैं जो ट्रिगर करते हैं IBS को।
कुछ लोगों को दूध से तकलीफ होती है, दूध से एलर्जी होती है, कुछ लोगों को स्पेसिफिक फूड से तकलीफ होती है, किसी को अल्कोहल से, टोबैको से। सो किसी भी कारण से अगर ये ट्रिगर हो जाए, इसकी सेंसिटिविटी बढ़ जाए तो आपको ये तकलीफ हो सकती है। नंबर तीसरा होता है इंटरस्टिशियल इन्फ्लामेशन, यानी कि थोड़ा सा अगर कोई इन्फ्लामेशन है, सूजन है आपकी आंतड़ी के ऊपर, तो इससे भी ये तकलीफ हो सकती है। चौथे कारण को भी समझना बड़ा रोचक होता है। हमारे इंटेस्टाइन में एक बैलेंस होता है बैक्टीरियाज का। हार्मफुल बैक्टीरियाज होते हैं और कुछ अच्छे बैक्टीरियाज भी होते हैं। जो बैक्टीरियाज आपको मदद करे आपके डाइजेशन के लिए, वो आपके लिए बेनिफिशियल बैक्टीरियाज होते हैं, और जो तकलीफ दे वो हार्मफुल बैक्टीरियाज होते हैं। अब डाइजेस्टिव ट्रैक में अगर ये नॉर्मल फ्लोरा डिस्टर्ब हो जाए, कुछ दवाइयाँ हो सकती है या कोई और कारण हो सकता है जिनकी वजह से ये बैलेंस डिस्टर्ब हो, आपको ibs की समस्या बढ़ सकती है। ibs का मतलब ही होता है irritable bowel syndrome, यानी कि जो नॉर्मल फ्लोरा है, जो एक स्पीड है, वो डिस्टर्ब हो जाना, इरिटेट हो जाना आपके बोवेल्स यानी कि आंतड़ियाँ। सो इसमें तीन मुख्य प्रकार होते हैं। ibs विथ constipation, ऐसे लोग जो है वो क्या एक्सपीरियंस करेंगे, उनको लैट्रिन पास होने में डिफिकल्टी जाएगी, पास ही नहीं होगी, प्रेशर लगाना पड़ेगा, बहुत देर तक बैठना पड़ेगा, और लैट्रिन होने के बाद में भी उनको सेटिस्फैक्शन नहीं लगेगा, उनको ऐसा लगेगा कि कुछ तो अभी भी बाकी है। ये हो गया पहला टाइप। दूसरा टाइप होता है ibs विथ डायरिया। इसमें क्या होगा, बार बार जाना पड़ेगा, लूज मोशंस होंगे, पतली लैट्रिन होगी, और बार बार जाने के बाद और एक बार जाने की इच्छा उनको हो जाएगी। अब तीसरा जो इसमें प्रकार होता है उसे हम कहते हैं मिक्स ibs। इसमें दोनों चीज़ें रहेगी, constipation भी होगा यानी कब्ज की भी शिकायत रहेगी और डायरिया भी रहेगा। इस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है। अब टाइप कोई भी हो, इसमें आपको कुछ लक्षण दिखेंगे। अब आपको ये देखना है कि क्या आपको इस तरह के लक्षण हैं। अगर इस तरह के लक्षण हैं यानी ibs की समस्या हो सकती है। क्या लक्षण इसमें दिखेंगे? पहला इसमें होता है एब्डोमिनल पेन एंड क्रैम्पिंग, नीचे के पेट में दर्द होने लगता है, क्रैम्प आने लगता है, मरोड़ आने लगती है, पेट फूल जाता है जिसे हम कहते हैं ब्लोटिंग, पेट फूलता है, गैसेस की समस्या होने लगती है। और सबसे मुख्य बात इसमें होती है चेंज बॉवेल हैबिट्स। आपको लैट्रिन जाने की जो आदत है वो गड़बड़ा जाती है, कभी तीन चार बार जा रहे हो, कभी पास ही नहीं होती है, डिस्टर्ब होने लगता है। कुछ लोगों को डायरिया होता है, कुछ लोगों को constipation होता है। साथ में कभी-कभी म्यूकस भी लैट्रिन में आ सकता है, चिकट लैट्रिन हो सकती है और इनकम्प्लीट फीलिंग होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इनकम्प्लीट, आपको पेट साफ नहीं लगेगा। अब करना क्या है, अगर आपको इस तरह की समस्या है तो करना क्या है? सबसे पहले डायग्नोज करिए, देखिए कि आपको क्या-क्या सिम्टम्स है, किस चीज़ से ये ट्रिगर होता है, उसकी तरफ ध्यान दीजिए। और 10 महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा, उसकी तरफ ध्यान दीजिए। और ये लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन अगर आप करते हैं तो ibs आप पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप होम्योपैथी की दवाइयाँ लें। होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन है। होम्योपैथी काम ही करती है आपका पूरा स्टडी करने के बाद। यानी हम जब आपको मेडिसिन देते हैं तो आपके इमोशंस के बारे में पूछते हैं, आपके शरीर के जो लक्षण है उसके बारे में जानते हैं, और फिर आपको ट्रीटमेंट दी जाती है जिससे आप पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं।
आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिल सकते हैं, आप मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है। सो चलिए फटाफट समझते हैं उन 10 महत्वपूर्ण बातों के बारे में। पहला है, आपको लेना है बैलेंस डाइट, कंप्लीट डाइट, पोषणपूर्ण आहार। एक स्वस्थ और पोषणपूर्ण आहार जिसमें फल हो, सब्जियां हो, पूरे अनाज हो और प्रोबायोटिक्स हो, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे, आपके पाचन को बेहतर करेंगे और संतुलन बनाएंगे। दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा है, धीरे-धीरे खाना खाइए। काफ़ी लोगों को मैं देखता हूँ, जब उनसे बात करता हूँ, काम बहुत इंपॉर्टेंट है, खाना भूल जाते हैं और गड़बड़ी में खाने लगते हैं। ऐसे नहीं करना है, धीरे-धीरे से चबाइए, इससे आहिस्ता आहिस्ता आपके पाचन में सुधार होगा। थर्ड नंबर पर है स्ट्रेस मैनेजमेंट। जी हाँ, स्ट्रेस का प्रबंधन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप ध्यान सीखिए, आप योग कर सकते हैं, आप एक्सरसाइज चालू कीजिए, पैदल घूमना शुरू करिए, इससे आपका स्ट्रेस कंट्रोल होगा। नंबर फोर है, एक कप गर्म पानी आपको लेना है, उसमें एक चम्मच सौंफ या जीरा डालना है और इसे खाली पेट पीना है। ये पाचन को सुधारने में बहुत अच्छा हेल्प करता है और काफ़ी लोगों में इसके बेनिफिट्स देखे गए हैं। पाँच नंबर का पॉइंट है पानी की पर्याप्त मात्रा। जी हाँ, रोज़ाना आपको एडिक्वेट वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए ताकि आपके शरीर को आप हाइड्रेटेड रख सके। छः नंबर का पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रेस्ट और नींद अच्छे से लेना। काम के गड़बड़ी में, स्ट्रेस में, तनाव में वक्त पर लोग नहीं सोते हैं। कुछ लोग मोबाइल की वजह से बहुत देर रात तक जागते रहते हैं और फिर सुबह लेट उठते हैं। इस आदत को आपको बदलना है। आराम बहुत ज़रूरी है, नींद बहुत ज़रूरी है। सेवन्थ नंबर का पॉइंट है, तंबाकू और अल्कोहल से आपको परहेज करना है, उसे छोड़ देना है। एट्थ नंबर का पॉइंट है, भोजन को अच्छे से पचने देना। खाने के बाद थोड़ा टहलिए, बार बार मत खाइए, टाइम फिक्स कर लीजिए, भूख लगने के बाद ही खाना खाइए, बड़ा ज़रूरी है। नाइन्थ नंबर का इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिन चीज़ों से आपको संवेदनशीलता आपकी बड़ी है, सेंसिटिव है, अगर आपको पता है कि दूध पीने से तकलीफ हो रही है, कुछ दिनों तक के दूध आप बंद करिए, कम करके देखिए, चेंज करके देखिए, कुछ खाने में परिवर्तन करके देखिए जिससे आपको तकलीफें बढ़ती है, ऐसे फूड को खुद आइडेंटिफाई करिए। नंबर टेंथ है, व्यायाम करें और नियमित रूप से शारीरिक गतिविधियां करना बहुत ज़रूरी है। खाने के बाद सोना नहीं है। काफ़ी लोगों को ये आदत होती है, खाना खा लेते हैं और सो जाते हैं, इससे आपका पचन डिस्टर्ब होगा, डाइजेशन खराब हो जाएगा। इसीलिए जल्दी खाना खाइए, खाने के बाद लेटना नहीं है और रोज़ कम से कम 40 मिनट तक आपने एक्सरसाइज करना चाहिए। आप योगा कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं।
आशा करता हूँ ये सारी बातें आपको ibs की पता चली होगी और आप खुद को ठीक करने के लिए भी तैयार होंगे। लेकिन ध्यान रखिए, हर व्यक्ति को अपने अपने प्रकृति के हिसाब से अलग-अलग सिम्टम्स आ सकते हैं, इसीलिए चिकित्सक के साथ परामर्श अवश्य करें। खुद के मन से ट्रीटमेंट ना लें, आप होम्योपैथी ट्रीटमेंट ले सकते हैं और पूरी तरह से स्वस्थ हो सकते हैं। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। धन्यवाद।